नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। nta ugc net hindi की हमारी तैयारियां चली हैं। इससे पहले हमने आदिकाल के बारे में पढ़ लिया था, आज हम पढ़ेंगे हिंदी साहित्य के इतिहास के अंतर्गत आने वाला Bhaktikal. तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सबसे पहले हम देख लेते हैं समय सीमा। तो जो Bhaktikal की समय सीमा है वो है 1375 से 1700 विक्रमी संवत। ये जो समय सीमा निर्धारित की है ये की है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। अगर सर्वमान्य जो समय सीमा है जो आपको मिल जाएगी हिंदी साहित्य का जो सरल इतिहास लिखा है विश्वनाथ त्रिपाठी ने, उसमें 1400 से 1700 ईस्वी तक। तो ये तो हो गई समय सीमा की बात। हालांकि जो काल निर्धारण के बारे में हमने पहले अपनी पीछे वाली वीडियोस में देख लिया था, अगर आपने वो वीडियोस हमारी नहीं देखी है तो आप जाकर वो भी देख सकते हैं। अब हम देख लेते हैं Bhaktikal के जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं उनके बारे में। सबसे पहले देखिए, Bhaktikal को हिंदी साहित्य का स्वर्णयुग कहा जाता है। तो Bhaktikal को जो हिंदी साहित्य का स्वर्णयुग कहा है वो कहा है जॉर्ज ग्रियर्सन ने। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इस पूरे के पूरे समय सीमा के अंदर हिंदी साहित्य को ऐसी अनुपम कृतियां प्रदान की गई हैं जो अपनी अमिट छाप छोड़ने में सक्षम रही हुई हैं। और कबीर जैसे संत समाज सुधारक इसी युग में हुए हैं और राम भक्ति के सबसे बड़े कवि तुलसीदास और साथ ही साथ कृष्ण भक्ति के सबसे बड़े कवि सूरदास ये भी इसी युग में हुए हैं। और साथ ही साथ सूफी काव्यधारा की जो महत्वपूर्ण रचनाएं हैं वो भी आदिकाल सॉरी Bhaktikal में ही रचित हुई हैं। तो इसीलिए इसको क्या कहा जाता है? हिंदी साहित्य का स्वर्णयुग कहा जाता है। अगला है देखिए, हिंदी भक्ति साहित्य की परंपरा महाराष्ट्र के संत नामदेव से मिलने लगती है। तो इनका जन्म हुआ था 1267 में। तो ये क्या कह रहे हैं देखिए, हिंदी भक्ति साहित्य की परंपरा। तो साहित्य की परंपरा कहाँ से शुरू हो जाती है? ये हो जाती है संत नामदेव से। भक्ति शब्द जो बना है वो बना है भज धातु से। तो देखिए किस धातु से बना है? भज धातु से। भजने का मतलब है किसी चीज का सुमिरन करना, है ना। भक्ति शब्द का प्रथम उल्लेख श्वेताश्वतर उपनिषद में मिलता है, परंतु पुराणों में इसका उल्लेख उपनिषदों की अपेक्षा अधिक हुआ है। देखिए कहने का मतलब क्या है कि जो भक्ति शब्द है उसका उल्लेख उपनिषद में हुआ है। कौन से उपनिषद में? श्वेताश्वतर। लेकिन ज्यादा इसका उल्लेख कहां पर मिलता है? उपनिषदों में। उपनिषदों की अपेक्षा ज्यादा कहां पर मिलता है? पुराणों में। जब हम अपने पहली वाली क्लासेस में पढ़ रहे थे, पहले आरंभ की क्लासेस में जब से हमने स्टार्ट किया था, तो वहां पर हमने देखा था कि पहले क्या लिखे गए? वेद। वेदों के बाद आए पुराण, ठीक है ना, जो लौकिक संस्कृत वाली बात हम उसमें कर रहे थे। तो हालांकि इसका प्रयोग कहां पर हो गया था? वेद उपनिषद में, लेकिन इसका अधिक उपयोग कहां पर किया जाने लगा, उल्लेख कहां पर होने लगा, वो हुआ आगे पुराणों में। क्लियर है? आगे देखिए, इसमें देखिए क्या कहते हैं कि भगवत गीता के सात से जो बारहवें अध्याय हैं, है ना, सातवें से लेकर के बारहवें अध्याय तक, वो क्या है, वो भक्ति काव्य के ही हैं, भक्ति के ही हैं। क्लियर है? तो कहने का मतलब क्या है कि ज्यादा इसका उल्लेख यहां से अब और क्लियर हो रहा है कि वहां पर हुआ। देखिए सात से लेकर के बारहवें अध्याय तक लगातार वहां पर इसका क्या है, जिक्र है। ठीक है, तो भगवत गीता में कितने अध्याय हैं? अठारह। तो बीच के जो छह हैं सात से बारह तक के, वहां पर क्या है, भक्ति के ज्यादा हमें उल्लेख मिलता है। अगला है देखिए, भक्ति के आद्य आचार्य रामानुज थे। तो रामानुज कहाँ के थे? ये थे कांचीपुरम के। और इनके जो एक गुरु हुए हैं उनका नाम है कांचीपूर्ण, पूर्ण, कांचीपूर्ण है ना। पहले जगह का नाम है कांचीपुरम और इनके गुरु का नाम है कांचीपूर्ण, जो क्या थे, शूद्र जाति के थे। क्लियर है? फिर उसके बाद आता है कि प्रारंभिक भक्त कवि दक्षिण के अलवार थे। देखिए दक्षिण के क्या थे वो, जो पहले भक्त कवि थे वो कहाँ के थे? दक्षिण के अलवार। उनमें अनेक अवर्ण थे और एक महिला भक्त अंडाल थी, या इसका नाम क्या है, आंदाल। तो उसको क्या कहा जाता है, दक्षिण की मीरा भी कहा जाता है। तो प्रारंभिक भक्त कहाँ के थे? दक्षिण के थे और अनेक उसमें अवर्ण थे और एक महिला भक्त भी थी। ठीक है, तो निम्न जाति के लोग भी थे और उसमें महिलाएं भी थी। क्लियर है? तो ये हो गया बात भक्ति काल के बारे में थोड़ी सी। अब हम देख लेते हैं कि भक्ति काल के बारे में जॉर्ज ग्रियर्सन, रामविलास शर्मा और हजारी प्रसाद द्विवेदी क्या कहते हैं। देखिए ग्रियर्सन का जिक्र हमने पहले भी कर लिया क्योंकि इन्होंने क्या कहा, भक्तिकाल को स्वर्ण युग कहा था और ये इनकी सबसे बड़ी देन मानी जाती है। ठीक है, उसके बाद है कि भक्तिकाल को पंद्रहवीं शती का धार्मिक पुनर्जागरण भी ये कहते हैं। क्या कहा इन्होंने? पंद्रहवीं शती का धार्मिक पुनर्जागरण। याद रखना इस चीज को भी, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, कई बार एग्जाम में पूछ ली जाती है कि भक्तिकाल को धार्मिक पुनर्जागरण किसने कहा है और कौन सी शती का, पंद्रहवीं शती का। क्लियर है? अगला है रामविलास शर्मा ने भक्तिकाल को लोक जागरण काल नाम दिया है। तो रामविलास शर्मा जो हैं वो कैसे हैं, मार्क्सवादी चिंतक हैं वो। इन्होंने क्या कहा है, भक्ति काल को लोक जागरण काल। देखिए भक्ति काल को कहा इन्होंने। नीचे देखिए आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ये भक्ति आंदोलन को लोक जागरण की संज्ञा देते हैं। देखिए अब इसको याद कैसे रखना है, रामविलास शर्मा ने कहा है भक्ति काल को और आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा है भक्ति आंदोलन को। आगे देखिए काल को कहा है लोक जागरण काल। ठीक है, रामविलास शर्मा ने कहा है लोक जागरण काल, जबकि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी क्या कहते हैं, भक्ति आंदोलन को लोक जागरण। ठीक है, उन्होंने काल आगे नहीं लिखा है, ठीक है, क्योंकि उन्होंने आंदोलन को कहा है और ऊपर काल को कहा है, तो इसलिए क्या है, काल है। क्लियर है? तो यह है भक्ति काल के बारे में ये तीन विद्वान क्या कहते हैं। अब हम देख लेते हैं भक्ति आंदोलन के उदय के संबंध में विद्वानों के मत। ठीक है, कि भक्ति काल, भक्ति आंदोलन जो है कि भक्ति जो आंदोलन है उसका उदय कैसे हुआ है। अलग अलग विद्वान अपने अलग अलग मत देते हैं। सबसे पहले जॉर्ज ग्रियर्सन देखिए क्या कहते हैं, वो इसे ईसाइयत की देन मानते हैं। तो ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में यहां से पूछ लिया जाता है, इसको आपने ध्यान से देखना है कि जॉर्ज ग्रियर्सन इसको कहते हैं कि ये ईसाइयों की देन है, इसलिए इसको इसे ईसाइयत की देन कहा जाना चाहिए। क्लियर है। अगला है आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो शुक्ल क्या मानते हैं, वो मानते हैं कि इस्लामी आक्रमण की प्रतिक्रिया है ना, भक्ति आंदोलन के उदय के पीछे क्या है, इस्लामी आक्रमण की प्रतिक्रिया है। ठीक है, ये तो इनके कहने का मतलब ये क्या था कि देश में जब मुसलमानों का राज्य प्रतिष्ठित हो गया था तो उस वक्त क्या हो गया था, एक तरीके से जो हिंदुओं की मूर्तियों वगैरह को तोड़ दिया जाता था उनके सामने ही, है ना, अत्याचार दुराचार मतलब एक तरीके से चरम पर था। ठीक है, और ऐसी स्थिति में जो हताश लोग थे उनके पास कोई भी रास्ता नहीं था सिवाय भगवान के पास जाने का। तो इसलिए इनका कहने का अभिप्राय यह है कि इस आंदोलन का आविर्भाव कैसे हुआ है, इस्लामी आक्रमण की प्रतिक्रिया के स्वरूप में हुआ है। लेकिन आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी आप पहले से ही देखते आ रहे हैं कि इनसे थोड़ा सा हटके चल रहे हैं, है ना। ये क्या कह रहे हैं, भारतीय चिंतन धारा का स्वाभाविक विकास इसको मानते हैं। भारतीय चिंतन धारा का स्वाभाविक विकास, ये कहते हैं कि इसका जो विकास है वो कैसे हुआ है, एक तरीके से स्वाभाविक रूप से हुआ है। अगर इस्लाम नहीं आया होता तो भी इस साहित्य का बाहर आना वैसा ही होता जैसा आज है। तो इनके कहने का मतलब क्या है कि अगर इस्लामी आक्रमण नहीं हुए होते तब भी भक्ति काल आना था या भक्ति का उदय होना था, ये कहते हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी। आगे देखिए बाबू गुलाब राय क्या कहते हैं, ये कहते हैं भक्तिकाल पराजय की क्षति का पूरक है। देखिए ये भी कहीं ना कहीं शुक्ल की बात से थोड़ा सा अग्री कर रहे हैं। ये क्या कह रहे हैं कि भक्तिकाल पराजय की क्षति, जो पराजय का मतलब क्या है, जो एक तरीके से नुकसान हुआ था, ठीक है, उससे पार पाने के लिए क्या है, उसकी पूर्ति करने के लिए इसका उदय हुआ था भक्ति आंदोलन का। अगला है गजानन माधव मुक्तिबोध। तो मुक्तिबोध क्या कहते हैं कि ऐतिहासिक सामाजिक शक्तियों के रूप में जनता के दुखों व कष्टों से हुआ है। देखिए ऐतिहासिक या सामाजिक जो शक्तियों के रूप में जनता के जो दुख और कष्ट हैं उनसे क्या हुआ है, है ना, उनसे ही भक्ति का उदय हुआ है दुखों को दूर करने के लिए। रामविलास शर्मा ये देखिए क्या कहते हैं, ये कहते हैं कि भक्ति आंदोलन एक जातीय और जनवादी आंदोलन है। तो कैसा है, जातीय और जनवादी आंदोलन है। क्लियर है। ये तो हो गया भक्ति आंदोलन के उदय के संबंध में विद्वानों के मत। तो यहां से एक प्रश्न कई बार पूछ लिया जाता है, अगर आपको तो यहां से एक प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो आप इसको अच्छे से एक बार देख लीजिएगा। चलिए अब हम देख लेते हैं आंदोलन के उद्गम स्थलों के संबंध में विद्वानों के मत। उद्गम स्थल से अभिप्राय है कि कहां से इसकी शुरुआत हुई आंदोलन की, ठीक है। सबसे पहले इसमें हम देखेंगे आचार्य रामचंद्र शुक्ल को। ये कहते हैं भक्ति का जो सोता दक्षिण की ओर से धीरे धीरे उत्तर भारत की ओर पहले से ही आ रहा था, उसे राजनीतिक परिवर्तन के कारण शून्य पड़ते हुए जनता के हृदय क्षेत्र में फैलने के लिए पूरा स्थान मिला। तो यह पंक्ति बहुत ही महत्वपूर्ण है, कई बार एग्जाम में आ चुकी हैं, तो इन पंक्तियों को याद करना भी बहुत जरूरी है। देखिए ये क्या कहते हैं कि भक्ति का जो सोता दक्षिण की ओर से धीरे धीरे उत्तर भारत की ओर, मतलब भक्ति कहां पर उपजी, दक्षिण में, और धीरे धीरे वो उत्तर भारत की ओर पहले से ही आ रही थी, उसे राजनीतिक परिवर्तन के कारण शून्य पड़ते हुए जनता के हृदय क्षेत्र में फैलने के लिए पूरा स्थान मिला। तो इस तरीके से वो क्या हो गई, पूरे के पूरी जनमानस में एक तरीके से फैल गई। क्लियर है। अगला है कबीर का। ये कहते हैं भक्ति द्राविड़ उपजी लाए रामानंद। तो ये पंक्ति भी कई बार एग्जाम में पूछी जाती है कि ये किसकी है। तो भक्ति द्राविड़ उपजी लाए रामानंद, ठीक है। प्रकट किया कबीर ने सात दीप नौखंड। तो आपको आधी दी जाती है ताकि आप कंफ्यूज हों, क्योंकि दूसरी पंक्ति में ये क्या करते थे, अपना नाम जोड़ देते थे, है ना। इसलिए ये जो पहली वाली पंक्ति है ये आपको बहुत जरूरी है याद रखना। किसकी है ये, कबीरदास जी की। तीसरी जो महत्वपूर्ण पंक्ति है, देखिए, अगर इस्लाम नहीं आया होता तो भी इस साहित्य का बाहर आना वैसा ही होता जैसा आज है। ये हालांकि हमने पीछे इसका जिक्र कर लिया था। क्लियर है। अब हम देख लेते हैं आगे जो इरफान हबीब हैं, ये भी एक मार्क्सवादी विश्लेषक हैं। देखिए ये क्या कहते हैं, ये बुद्धिमत्ता वाला जो आधुनिक तरीके से एक तरीके से इसका उत्तर देने की कोशिश करते हैं। देखिए ये क्या कहते हैं, उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन की निर्गुण धारा के उत्थान में शिल्पियों और जाटों किसानों की प्रमुख भूमिका रही है। वे निर्गुण धारा के एकेश्वरवादी धारा कहते हैं। तेरहवीं चौदहवीं शताब्दी में नए शासकों खिलजी, तुगलक, सूरी की सत्ता स्थापित होने पर विलास सामग्री और सुविधाओं की मांग बढ़ी। केंद्रीय सत्ता स्थापित होने पर सड़कों, भवनों आदि का निर्माण तेजी से होने लगा। इससे अवर्ण शिल्पियों की आर्थिक स्थिति में सुधार व आर्थिक स्थिति बेहतर होने पर उनमें अपनी सामाजिक मर्यादा को ऊपर उठाने की भावना पैदा हुई। निर्गुण पंथ के अवर्ण संतों की भावना का सामाजिक आधार यही था। इरफान हबीब ये कहते हैं कि जो खिलजी, तुगलक और सूरी थे, इनकी जब सत्ता स्थापित हुई तो विलास सामग्री और सुविधाओं की मांग बढ़ी। केंद्रीय सत्ता स्थापित होने पर सड़कों, भवनों आदि का निर्माण तेजी से होने लगा। इससे अवर्ण शिल्पियों की आर्थिक स्थिति में, जो मतलब मजदूर थे एक तरीके से, या है ना, जो कामगार थे, उनकी स्थिति में सुधार हुआ। जब उनकी स्थिति में सुधार हुआ तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपने एक तरीके से जो निम्न तबका है उसको ऊपर उठाने के लिए क्या किया, उनके मन में एक भावना जागृत हुई और इसीलिए वो कहते हैं कि इसका भक्ति आंदोलन का इस तरीके से विकास माना जा सकता है। ये कौन कहते हैं? ये कहते हैं इरफान हबीब। अब हम देख लेते हैं भक्ति आंदोलन के उदय के कारण। भक्ति आंदोलन के उदय के कारण वही हैं जो हम शुरुआत से पढ़ रहे थे अभी इस वीडियो में। सबसे पहले जब से हमने देखा कि भक्ति आंदोलन के संबंध में विद्वानों के क्या क्या मत हैं, या फिर हमने देखा कि भक्ति का उद्भव कहाँ से हुआ है, उसमें हमने ये सारी चीजें कहीं ना कहीं कवर अप कर ली हैं। चलिए मैं एक बार आपको दिखाता हूं कि कौन कौन से हैं। मुस्लिमों के आक्रमण, ये हमने अच्छे से डिस्कस कर लिया। धर्म एवं जाति का भय, मतलब जब हिंदुओं के ऊपर अटैक हो रहा था, एक तरीके से उनके अत्याचार हो रहे थे, तो उनको क्या था कि कहीं ना कहीं उनका धर्म एक तरीके से खतरे में है, तो इसलिए उन्होंने क्या किया, उनकी जो जाति है, उनका जो समुदाय है वो नष्ट हो सकता है, उस चीज का भी क्या था, भय था, इसलिए इसका क्या हुआ, उदय हुआ। रूढ़िवादिता, ठीक है, तो रूढ़िवादिता को भी इसमें क्या माना जाता है कि उदय का एक कारण है। हिंदुओं की निराशा, तो निराश तो उनकी मनस्थिति होगी ही होगी जब उनके सामने इस तरीके से चीजें हो रही हों, है ना, तो उसको क्या माना जाता है कि वहां से भी इसका आविर्भाव हुआ है, ठीक है। इस्लाम का प्रभाव, तो इस्लाम आक्रमणकारी वही थे, इस्लाम का ही शासक था, मुगलों का ही शासन था। राजनीतिक संगठन, राजनीतिक संगठन भी क्या थे, अपने अपने फायदे के लिए ही काम कर रहे थे, तो इस तरीके से लोगों में एक आक्रोश भर गया था, ठीक है। पारस्परिक मतभेद, तो एक दूसरे से क्या थे, मतभेद थे। तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण कारण है जो भक्ति आंदोलन के उदय के कारण मान, माने जाते हैं। तो ये था दोस्तों भक्ति आंदोलन के बारे में थोड़ी सी जानकारी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में जाके बताइए और अपने दोस्तों के बीच में इस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को subscribe करना ना भूलें। फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।